Hello and welcome to TV KA PATAKA. Well दोस्तों, तुनिशा शर्मा का आज है जन्मदिन। आज के खास मौके के लिए बेहद ही खास तैयारियां की हुई थी falaq naaz, अम्मी और साथ ही साथ sheezan mohd खान ने। लेकिन दोस्तों, किसे पता था कि अचानक से ज़िंदगी इस तरह का मोड़ ले लेगी। तुनिशा लोगों के बीच रहेगी ही नहीं जो उसको इतना प्यार करते थे। एक तरफ जहां शिविंग नारंग ने तुनिशा को birthday पर इमोशनल मैसेज के ज़रिए विश किया, तो वहीं अब हाल ही में falaq naaz ने भी एक लंबा चौड़ा लेटर लिखा है तुनिशा शर्मा के लिए और किए हैं उन्होंने बड़े-बड़े खुलासे कि किस तरह से उसके लिए surprise birthday प्लान किया गया था। दोस्तों, आपको बता दें कि falaq naaz ने तुनिशा के साथ अपनी बड़ी ही खूबसूरत तस्वीरों को शेयर करके एक बहुत ही इमोशनल नोट लिखा है। फलक लिखती हैं, टुन्नू मेरा बच्चा, कभी नहीं सोचा था कि ऐसे विश करूंगी तुझे। तू जानती थी कि अप्पी ने प्लान किया है तेरे लिए surprise. I wanted to see you wearing that pretty princess dress. मैं तुझे तैयार करती, तेरा केक बनवाती, तेरा वो सरप्राइज फेस देखना था मुझे। तू जानती है अच्छे से टुन्नू, तू मेरे लिए क्या मायने रखती है। दिल टूटा हुआ है मेरा बहुत, इतनी तकलीफ कभी महसूस नहीं हुई मुझे जितनी तेरे जाने के बाद से है। कभी-कभी समझ नहीं आता कि दुआ किसके लिए करें, तेरी रूह के सुकून के लिए या हमारी, यानी कि अम्मा, शीज़ान और मेरे। ज़िंदगी के इतने मुश्किल इम्तिहान के लिए, स्लीपलेस नाइट्स, अनसीन टीयर्स, तू सब देख रही है। I know तू मेरे आसपास ही है। I can feel your presence. We miss you every day Tunnu. You are gonna live forever in our heart. I hope तेरी सुकून वाली तलाश ख़त्म हो गई हो मेरा बच्चा, मेरी नन्ही सी जान। Happy birthday and I love you too. दोस्तों, इससे साफ जाहिर होता है कि falaq naaz ने तुनिशा के लिए बड़ा ही खूबसूरत birthday प्लान किया था, जिसमें वो उन्हें प्रिंसेस ड्रेस में देखना चाहती थी और उनके लिए काफ़ी कुछ सोच के भी रखा था। आप क्या कहेंगे? हमें अपने व्यूज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।